हेलो अब्रीबन तो आज मैं आपके सामने फिर से आया हूं आपके स्कूल की तरफ से जो आपका मेंच चेप्टर था आपने 4.2 तक कंप्लीट कर लिया है आज मैं जो आपकी एक्ससाइज करने वाला हूं वह 4.3 है ठीक है तो जो मेंट्री से रिलेटिट ही है सिंपल जो चेप्टर था आपका जो मेंट्रीकल से था तो असी से रिलेटिट है बहुत आपको बस फिगर आउट करना है और उब्सर्व करना है फिगर को और उनके आंसास देने क्लियर है अब जैसे कि यहां जो कोईस्चन लिखा हुआ है फॉस्स लिखा है नेम दा एंगल स बताने है तीको जैसे आपने एक नाम शुरू अगा ट्राइंगल साना मतलब क्या है इसमें ट्राइंगल का मतलब होता है ऐसा फिगर जिसमें तीन आंगल बन जाये राए क्लियर है और कम से कम एक एंगल बनाने के लिए ना आपको टू लाइन्स की नीड होती है जब वह द तो आप देख पाएंगे कि ये लाइन और ये वाली लाइन यानि एडी और एबी यहां पर एक दूसरे से मिल रही है तो यहां एक एंगल बनेगा इसी तरह यहां पर बनेगा यहां बनेगा और यहां बनेगा तो इन एंगल का नेम कैसे देते हैं आप वो देख लें जैसे य यह जो साइन हाओ एंकिल का साइन होता element है फिर हम कहें सकते यह इंज सकते हैं डी कि ए कि क्या कहें सकते अंकिल estimates 3 पी जुब मिडल में लंबर आता है न Vocêsमाग कर्म लिखा है letter उसी letter पर जो एंगल बन रहा है वो लिखना होता है और उसके आसपास वालों का याणि कि D A B जो एंगल बन रहा है कहां बन रहा है एपर हम चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते एंगल B A D ठीक है तो अभी वह एंगल A की ही बात कर रहा है एक एंगल यह हो गया अभी दूसरा क्या है एंगल B तो एंगल B को हम और कैसे ही लिख सकते हैं तो एंगल A B C लिख सकते हैं एंगल A B C B पर बन रहा है अगर आप चाहे तो इसको पीछे से भी लिख सकते हैं एंगल C B A एंगल C B A क्लियर है तो अभी इस एगेस इंगल देखें आप एंगल सी इंगल सी को और क्या अधर बेश है लिखने का हम लेख सकते हैं बी सीडी एंगल बी सीडी क्लियर है और एक टाइप और है लिखने का जैंगल डी सीज इंगल दी सीडी फिर लास्ट एंगल है आपको इसमें एंगल D एंगल D को कैसे लिख सकते हैं और एंगल C, D, A लिख सकते हैं आप एंगल C, D, A और एंगल A, D, C इस तरह किसे आपको इस figure को observe करके एंगल से लिखने थे अभी next question क्या आपका लखा है in the given diagram name the point आपको कुछ question पूछेगा हैं इस diagram से related तो वो first जो question ने लिखा है in the interior of angle D, O, E लिखा है in the interior interior of angle D, O, E इसका मतलब क्या है कि angle D, O, E जो है ना उसके अंदर कौन सा point है कहले लिखा है in the given diagram name the points आपको जो diagram है उसमें points के name बदाने है जैसे question पूछा है तो कहा है कि in the interior of angle D, O, E इंगल D, O, E समझ लेते हैं पहले तो D, O, E, D, O, E बीच बाला क्या है, O, तो इस angle की बात कर रहे हैं तो कह रहे हैं कि इस angle के beach में कौन सा point है तो beach में आप देख पा रहे हैं a point बना हुआ है क्योंकि यह line ऐसे निकली है तो एक आएगा बीच में आएगा तो यहां जो answer आएगा वो क्या आएगा इसका जो answer आएगा a answer आएगा क्या आएगा a number second है in the exterior of angle EOF in the exterior of angle EOF आप देखें यह EOF ठीक है इदेखा ओ देखा एफ देखा यह वाला angle बना करें exterior यानि बाहर इस angle के बाहर कौन-कौन से point है तो देखो EOF में EOF तो सब इसी में इसके बाहर कौन है c है a d है यह सारे कहा है बाहर है तो हम यहां लिख देंगे a a point a sorry a c or d यानि जो point a c d है वो exterior है किससे EOF से बाहर है नुबर थार्ड को इसन भी आई थिंक किसमें पूछा किया आप से कहते हैं कि on EOF on angle EOF यानि angle EOF पर कौन है angle EOF पर आपको point B दिख रहा है दिख रहा है ना point B तो आप यहां से लिखेंगे B क्लियर इस तरह से आपकी जो question number one question number two हो गए अब जो question number three रहेगा वह आपको ही खुद करना है ठीक है और इस तरह से यह आपकी जो exercise है वही फिनिस हो गई है हम मिलेंगे आपसे next video में ठीक है और next exercise के साथ तब तक के लिए thank you all of you have a nice day